तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो युगांडा मेंस कबड्डी लीग है, इसका भाई जो थर्ड प्लेस के लिए मैच होने वाला है, ठीक है। थर्ड प्लेस के लिए मैच है, मैच खेला जाएगा random fighters versus superior club के बीच में, ठीक है। अब जो थर्ड प्लेस के लिए मैच है, इस मैच में भाई दोनों ही टीम्स अपने मेन प्लेयर्स को हो सकता है रेस्ट भी दे दे, लेकिन हो सकता है लास्ट प्लेयर है तो पूरी दोनों टीम अपनी पूरी स्ट्रेंथ के साथ भी उतर जाए। तो क्या होगा क्या नहीं होगा वो सारी चीजें पता लगेंगी लाइनअप्स के बाद। तो अभी के लिए हम प्रिडिक्शन करेंगे जो लास्ट मैच में प्लेयर खेले थे ना उसी के हिसाब से। उनमें से अगर कोई नहीं खेलता है, कुछ और अपडेट आते तो वो भाई आपको अपडेट मैं भी प्रोवाइड करवा दूंगा लाइनअप्स आउट होने के बाद, कहां पर, हमारे टेलीग्राम चैनल पर। तो टेलीग्राम चैनल सबसे पहले आपको ज्वाइन करना है, ठीक है। अब चलिए भाई यहां से बात करते हैं ग्रैंड लीग की। तो ग्रैंड लीग अट्ठारह लाख रुपए की लगी हुई है। इस जीएल कॉन्टेस्ट के लिए भाई मैं आपको छह टीम प्रोवाइड करवाने वाला हूं, ठीक है। इस जीएल कॉन्टेस्ट के लिए छह टीम आपको मिलेंगी। कब लाइनअप्स जैसे अनाउंस होंगी, दोनों ही टीम्स की स्टार्टिंग सेवन जैसे अनाउंस होंगी, उसके तुरंत बाद टेलीग्राम पर आपको छह ग्रैंड लीग की टीम में प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। पहली बात। दूसरी बात, यहां पर अभी हम स्मॉल लीग की टीम की डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले भाई कल जो हमारी विनिंग हुई है भाई गजब, ठीक है, वो भी आपको दिखाता हूं। यहां से अगर आप देखो तो भाई कल हमने बेहतरीन अलग लेवल पर विनिंग की है। यहां पर आप देखिए सिंगल हैंडेडली आपको अल्ट्रा क्लीन स्वीप करवा के दे रहा था यार, इससे ज्यादा क्या ही चाहिए। उससे पहले अगर बात करें तो तब भी अल्ट्रा क्लीन स्वीप लगातार रहे हैं, उससे पहले आप देखोगे तो तब भी अल्ट्रा क्लीन स्वीप लगातार रहे हैं। तो लगातार आपको युगांडा कबड्डी में सबसे ज्यादा विनिंग अगर किसी यूट्यूबर ने करवाई, यूट्यूबर या फिर टेलीग्राम वाले ने करवाई होगी तो वो आपका भाई ही है। इसीलिए बोल रहा हूँ भाई टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा, ठीक है। अभी के अभी जाइए और ज्वाइन कीजिए। तो चलिए भाई अब यहाँ से बात करते हैं दोनों टीम्स की स्टार्टिंग सेवन की, और उसके बाद भाई मैं आपको टीम बना के दिखाऊंगा। लेकिन अगेन बता दूं वो सिर्फ एक प्रिडिक्शन टीम रहेगी, फाइनल टीम आपको इसी टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। एक इंपॉर्टेंट चीज, फाइनल टीम टेलीग्राम पर मिलेगी, ये बात सही है, लेकिन हमारे टेलीग्राम पर मिलेगी। सर्च करके अगर आप ज्वाइन करोगे ना तो किसी फेक चैनल पर पहुंच जाओगे। सिर्फ डिस्क्रिप्शन और वीडियो के फर्स्ट कमेंट वाले लिंक से ही आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। तो चलिए भाई अब यहाँ से बात करते हैं दोनों टीम्स की स्टार्टिंग सेवन के बारे में। तो यहाँ पर अगर बात करें तो भाई रैंडम फाइटर्स की बात करेंगे। इनकी तरफ से भाई लास्ट मैच में डब्ल्यू स्टीवन खेले थे, गजब खेले थे भाई, बेहतरीन प्लेयर है, हंड्रेड परसेंट आपकी टीम में रहना चाहिए। इवन कैप्टनसी का इस मैच में सबसे सेफ ऑप्शन रहेगा। आर ओकुरेट की बात करें, रिचर्ड ओकुरेट कंप्लीटली फ्लॉप रहा लास्ट मैच में भाई। यही रीजन होता है जब बीच में गेम छोड़ते हैं और भाई मेन मैच में वापसी करते हैं। सेमीफाइनल में बंदा खेलने आया और भाई बिल्कुल फ्लॉप रहा। जब लगातार खेला था तो अच्छा खेला था, ठीक है। उसके बाद भाई बीच में बंदा गायब हो गया और उसके बाद भाई परफॉर्मेंस भी इसकी गायब हो ही गई। तो अगर ये खेलता तो आप इन्हें जीएल मिनी जीएल में ट्राई कीजिएगा, जीएल मिनी जीएल में सीवीसी भी ट्राई कीजिएगा, क्योंकि प्लेयर टैलेंटेड है, मतलब फॉर्म ही थोड़ी सी खराब चल रही है, प्लेयर काफी टैलेंटेड है, तो जीएल मिनी जीएल में तो आप इसे सीवीसी भी ट्राई कर सकते हो। इसके अलावा कोई और इंपॉर्टेंट प्लेयर ऑलराउंडर सेक्शन में, सॉरी डिफेंस सेक्शन में है नहीं। यहाँ से भाई डब्ल्यू स्टीवन के अलावा ऑलराउंडर सेक्शन में चलेंगे। आर तुआलसे की बात करेंगे, कंप्लीटली फ्लॉप रहा है, लास्ट मैच में सारी दुनिया लेकर आई थी, आपका भाई ड्रॉप कर गया था। अगर आप चाहते हो, चाहो तो भाई इस मैच में आप इसे रख सकते हो, बट मैं रिकमेंड करूंगा कि या तो भाई आप यहाँ से के बेकामू को ट्राई कीजिएगा या पी बुकेन्या को। पी बुकेन्या ज़्यादा अच्छा प्लेयर है एज कंपेयर टू के बेकामू, तो भाई अभी के लिए मैं पी बुकेन्या को रिकमेंड कर रहा हूँ स्मॉल लीग में। हाँ अगर आप चाहो तो भाई आर तुआलसे के साथ जा सकते हो, क्योंकि सबसे सेफ ऑप्शन यही रहेगा सिलेक्शन वाइज। अब अगर बात करें भाई रेडिंग सेक्शन की, तो यहाँ पर भाई कमाल हुआ है, बेंजामिन किबूडे भाई लगातार बंदा अच्छा करता है और यहाँ पर भी अच्छा करा है। यहाँ पर आप देखिए लास्ट मैच में सात टैकल अकेले बंदे ने किए थे, ठीक है, बहुत ही शानदार प्लेयर, हंड्रेड परसेंट ट्राई कर सकते हो। जी गायम भाई बात करें, अगेन भाई फ्लॉप साबित हुए, कुछ भी खास परफॉर्मेंस नहीं दिखी, ना ही जे बाबोसा से परफॉर्मेंस आई। अब अगर बात करें भाई यहाँ पर सामने वाली टीम की सुपीरियर क्लब की, उससे पहले आपको एक चीज़ बता दूं कि इनकी टीम से हमारे लिए इंपॉर्टेंट कौन कौन रहेगा। यहाँ पर बेंजामिन किबूडे इंपॉर्टेंट रहेंगे, इसके अलावा जी गायम्बा को आप यहाँ से ट्राई कर सकते हो as a differential pick. Must have pick में बेंजामिन किबूडे, ऑलराउंडर सेक्शन में भाई मस्ट पिक में मैं पी बुकेन्या को रख रहा हूँ, बाकी इन तीनों में से किसी एक को रख सकते हो आप, ठीक है। अब अगर बात करें डिफेंस सेक्शन में, तो यहाँ से मस्ट पिक एकमात्र प्लेयर दिखेगा आपको डब्ल्यू स्टीवन। चलिए भाई अब यहाँ से बात करते हैं सामने वाले टीम की, यानी कि सुपीरियर क्लब की। तो इनके डिफेंस सेक्शन में चलोगे तो भाई यहाँ पर आपको आर तुमुसुजा दिखेंगे जो लास्ट मैच में कंप्लीटली फ्लॉप साबित हुए हैं, ठीक है, बट अगेन अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं रह रह के और आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, तो जरूर से अपने अपनी टीम में ट्राई कीजिएगा। लेकिन आई निगरबानो यहाँ से मस्ट पिक रहेगा, इस बंदे को ड्रॉप मत कीजिएगा, one of the best player है। लास्ट मैच में भी भाई बीस टच पॉइंट छः बोनस पॉइंट अकेला निकाल कर आया यार, और क्या ही चाहिए, मतलब अकेला बंदा इतने पॉइंट निकाल कर आ रहा है तो आप समझ सकते हो किस लेवल की परफॉर्मेंस रही होगी। बहुत ही शानदार प्लेयर है, हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट रहेगा, इवन सीवीसी का अच्छा खासा दावेदार रहेगा। एम तेनवे की बात करें, अगेन भाई ठीक ठाक प्लेयर है, लास्ट मैच में भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिए, जरूर से अपने अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। के किम्बुगवे अगेन भाई जीएल मिनी जीएल में ही आप इन्हें ट्राई कीजिएगा। अगर स्मॉल लीग में ट्राई कर रहे हो ना तो फिर भाई सामने वाली टीम से ऑलराउंडर सेक्शन से आपको दोनों प्लेयर ड्रॉप करने पड़ेंगे। जे कागुमू की बात करें तो जीएल मिनी जीएल में ट्राई कीजिएगा। बात करें अगर भाई रेडिंग सेक्शन की, तो यहाँ पर एक कीजा आपको दिखेंगे जो कंप्लीटली फ्लॉप साबित हुए और ससक गड्ढे दिखेंगे जो अगेन कंप्लीटली फ्लॉप साबित हुए। वही अगर बात करेंगे आर ससक मैटे भी लास्ट मैच में भाई फ्लॉप ही साबित हुए और एस मुटे भी भाई भाई कुछ खास कमाल नहीं कर पाए। यहाँ पर भाई मतलब सामने वाली टीम ने इनको बुरे तरीके से हराया लास्ट मैच में, ठीक है। अब चलिए भाई बात करते हैं यहाँ पर टीम के बारे में। तो अभी देखिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आप सुनिए। यहाँ पर मैं अभी आपको जो टीम बना के दिखाऊंगा ना वो एक स्मॉल लीग की टीम होगी, ठीक है, और स्मॉल लीग की भी प्रिडिक्शन टीम होगी, एसएल की प्रिडिक्शन टीम। फाइनल टीम जो रहेगी ना दोस्त वो आपको मिलेगी लाइनअप साउथ अनाउंस होने के बाद हमारे टेलीग्राम चैनल पर, और सेम टाइम पर भाई आपको छह ग्रैंड लीग की टीम भी मैं प्रोवाइड करवाने वाला हूँ, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कीजिएगा। ज्वाइन कैसे करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर ज्वाइन कीजिएगा। अगर बाई चांस वर्क ना करे तो वीडियो के फर्स्ट कॉमेंट में भी लिंक है, वहां से आप जाकर ज्वाइन कीजिएगा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं भाई यहाँ पर टीम के बारे में। डब्ल्यू स्टीवन हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, आई निगरबानो इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके अलावा अगर बात करें तो एम तेनविया को अपनी टीम में रख रहा हूं और मैं यहाँ से के बुकेन्या को अपनी टीम में रख रहा हूं।
बात करेंगे रेडिंग सेक्शन की, तो यहाँ पर भाई अभी के लिए मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ बेंजामिन किबूडो को और एक ईजा को अपनी टीम में रखेंगे। यहाँ से आर ससक मैटे हमारी टीम में हो जाएंगे, ठीक है। अगर आप चाहो तो एक ईजा की जगह एस मुटेबी को भी रख सकते हो अगर ये खेलता है तो, ठीक है। लास्ट मैच में सब्सटीट्यूट लिस्ट में था इसीलिए मैं ट्राई नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ से अगर बात करें तो एक ईजा को ट्राई करेंगे। सी वी सी की बात कर लेते हैं तो कैप्टनसी जो जाएगी ना वो जाएगी डब्ल्यू स्टीवन के साथ। वीसी में आई निगरबानो को दे रहा हूँ। अगर आप चाहो तो बेंजामिन किबूडो या आर ससक मैटे को भी सी वी सी ट्राई कर सकते हो। अभी के लिए खैर मैं यहाँ से आई निगरबानो और डब्ल्यू स्टीवन के साथ ही जा रहा हूँ एज ए सी वी सी। तो टीम आपके सामने ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट फाइनल है स्मॉल लीग की। अगर इनमें से कोई नहीं खेलता है ना तो भाई चेंजमेंट होंगे, अदरवाइज यही टीम हमारी ऑलमोस्ट फाइनल रहने वाली है। तो टीम को सेव कर लीजिएगा, कोई भी चेंजमेंट होता है तो उसकी भी इंफॉर्मेशन मैं टेलीग्राम पर आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा, जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।